असलाम लेकुम जी वी आरे इंटो आर सगेंड लेक्ट्टर अधिस अवाउट माइक्रोसॉफ वर्ल्ड कॉंग्रेचुलेशन्स यूव प्रफेशनल किसम की प्रेजेंटेशन्स बना सकते हूं ठीक है एक चीज आपको समझनी पड़ेगी के लाइफ में ना कभी कबार हमारे पास ऐसे स्किल आ जाते हैं जिनको हमें अड़वांस लेवल पर खुद बखुद करना होता है अबी पावर पॉइंट के इतने स्किल्ज आपके पास हैं कि आप अपने आपको एक एमेचोर से ज्यादा के रैंक पर अपने आपको रैंक कर सको बट अभी भी जो advanced किसम की presentations होती है ना वो अभी हमने नहीं सेखी ना वो हमारे course का हिस्सा है बट I understand आप लोगों का जैसा aptitude है you are able to make that kind of presentations as well तो जितना powerpoint हमें सीखना चाहिए था उससे हमने जादा ही सीख लिया है मैं मैंने जो experience किया है आप लोग ना life में कभी शायद ही कभी हो जब आप कभी किसी hospital में काम करोगे या अपनी किसी field में काम करोगे तो आपको कोई ऐसी presentation बनाने को कहें जिसमें videos भी या audios की manipulation भी हो होगे वरना normally simple presentations होती है लेकिन हमारा फर्स था इसको अच्छे से सीखना हमने सीख लिया now heading towards Microsoft world यह आपके जो syllabus है जो वह है आपकी body है एक अच्छी सी होती है आपकी वह होती है यू एचेस की syllabus की guidelines के मताबिक तीन software माइक्रosoft office के suit के जो आपको सीखने है इसमें से पहले आपने सीख लिया Microsoft PowerPoint अब दूसरा जो है Microsoft world ठीक है यह बहुत जादा असान software है PowerPoint अगर आपने सीखने है तो यह आपको जादा असान लगेगा ठीक है काफी जादा बच्चों को already इसके बारे में knowledge होगा क्योंके 8 class में या 7 class में यह अब course का हिस्सा होते हैं आप लोग इने इससे पहले भी काफी जादा चीज़ें सीखी होंगी इनको नहीं आता that's fine हम आज से इसको एक नए तरीके से स्टार्ट करेंगे and you know कि मैं project-based learning पर believe रखता हूं मैं बिल्कुल simple आपको यह नहीं कहूंगा कि यह document बनाने के काम आता है एक्सेटर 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 तो चलते हैं Microsoft Word की तरफ यह क्या चीज़ है हमारी लाइफ में यह कहां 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 आता है इसकी real life applications क्या है ठीक है न ओके तो Microsoft Word जब आप इंस्टॉल कर लेते हो PowerPoint की तरह तो इसका भी आइकन आपकी स्क्रीन पर आ जाता है यह तो आप इसको आइकन से open कर लो यह अपने desktop से जाकर यहां प MS Word कहना है इस World नहीं कहना यह दुनिया नहीं है यह वर्ड ठीक है लवस वला वर्ड अब जब इसको open करते हो तो आपके सामने ना एक ऐसी screen आ जाती है ठीक है पहले इस screen को अच्छी तरह समझना आपने यह screen basically आपको यह इसकाबिल बनाती है कि जनाब आप क्या करना चाहते है Microsoft Word में ठीक है यहां पे काफी जादा यहां पे left panel में देखेंगे तो यह फिलाल हम लोगो home में हैं अगर आपने कोई चीज new product produce करनी है तो आप new पे क्लिक करोगे आप देखरो interface change हो गया है अगर आपने कोई recently save किया हुआ document open करना है तो आप open पे जाते हूं ठीक है ना तो आप देखरों open पे जब मैं आया हूं तो यह मेरे पास recently open documents की list आ रही है पहले क्या होता था पुराने Microsoft Word के वर्यंज में मतलब जो 2016 से previous 2013 है ना उनकी जो memory है ना वो थोड़ी सी low होती है वो इतने जादा पुराने documents save नहीं कर पाती ठीक है ना बट यह वली जो है हमारे पास 2019 2019 का जो version है वर्ड का यह इसकी आप देख रहे हो memory काफी जादा है यह काफी जादा पुराने documents को आपके सामने पेश करते है ठीक है ना तकरीबन एक महीना पहले तक के documents जो मैंने open किये थे वो इसके पास अभी भी इसकी memory में पढ़े हैं ओके तो यह तहा है open के tab की बात फि account इसके साथ link होता है उसकी settings के लिए होता है यहाँ पर आपने नहीं जाना ना इसको छेड़ना है feedback में भी नहीं आपने जाना ठीक है हाँ कभी दिल किया कभी बहुत जादा free हुए आप तो कर देना इसको जो भी है यह options में जाके यह बहुत जादा advanced चीज है फिलहाल हमें जरुरत बिल्कूल नहीं है ठीक है लेकिन हम इसकी बात इंचाला आगे जाके करेंगे ओके वापस जाने के लिए यहाँ पर मुझे file का click करना पड़ता है हम बात करते हैं इस interface की तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि हम पहले बात करते हैं कि Microsoft Word की applications क्या है real life में ठीक है तो यह आ आप यहां दरा template में जाते हो एक तो यह blank document है जिस तरह blank presentation होती है जिसी तरह एक blank document भी होता है आज हमने इसी पर काम करना है but first let me introduce कि Microsoft Word की range किया है किस किस किसम के software produce कर सकता है Microsoft Word तो देखो यहाँ पे आपके सपास यहाँ एक checklist है यह एक brochure है यहाँ एक sign up के लिए list है एक यह color black color block resume है अच्छा यह ना resume है इसको resume नहीं पढ़ना यह resume है resume यह resume क्यों नहीं पढ़ना इसका फरका आपने समझना है देखें Microsoft Word में जब हम कोई इस तरह का document open करते है ना इसके आगे यह resume में लिखा हो तो उसका एक मकसद होता है वो मकसद यह है कि नॉर्मली ना आपने देखा होगा जब आप कभी कहीं पर job लेने जाते हो तो आप वहां जागे उनको यह नहीं कहते है यार मुझे job पर रखो ठीक है आप वो company आपको कहती है अपनी cv drop कर जाओ और जब हमें जरूरत होगी हम आपको call कर लेंगे ठीक है ना तो वो जो cv होती है ना cv का alternative name होता है resume कभी आप किसी अखबार में या किसी website के ad में देखो लिखाना दर आता है drop your resume तो resume होता है resume भी develop करने हैं तो आपके पास कौन सा software होता Microsoft Word ही होता है तो उसके भी built in templates इसके अंदर मौझूद है ठीक है ना ना सिर्व resume है बलके बहुत जादा templates हैं इसके अंदर जिनकों पर आप काम कर सकते हो ठीक है यह देख रहे हो आप अगर आपका एक restaurant है उसका भी brochure आपने बनाना है और आपकी graphic designing अच्छी नहीं है आप यह brochure इसको उपन कर लेता हूं ठीक है इसको बस आपने create करना है और जो उसका वो एक बड़ा ही awesome किसम का design है वो आपके सामने open होने के लिए ready हो जाता है ठीक है तो I prefer कि आप इस software के साथ अच्छे से खेलो ठीक है अब यह brochure मेरे सामने open हो गया है अगर मैं अच्छा graphic designer नहीं हूं तो फिर मुझे किसी graphic designer को hire करके उसको pay करना पड़ता कि मेरे लिए brochure का design बना के दो उके बट अब हमें जूंके Microsoft Word का पता चल गया है और हमें यह भी पता चल गया है इसमें काफी जादा ब्रोशर की लिस्ट already पढ़ी है टेंप्लेट की सुरत में तो हम इनी को यूज करेंगा अब आपने अपना restaurant का ब्रोशर डेवलप करना है आप अपनी मर्जी से यहां प आपको template में जो जो चीज़े होती है वो theme ठीक है ना आप यह images को यहां पर change नहीं कर सकते यह ठीक है कुछ images changeable होंगी कुछ नहीं होंगी तो यह theme की यह आपने template यूज किया ना तो template की जो हैं कुछ limitations होती है कि आप इस template में maximum यह customization कर सकते हो यह नहीं कर सकते ठीक है तो यह डिपन करता आप कौन सा template और उसकी कौन सी कस्टमाइजर जो उसका developer है उसने आपको कहां तक limitations दी हुई है कहां तक नहीं दी हुई ओके तो यहां पर बात कर रहे हैं हम एक ब्रोशर की इस तरह बहुत ज़्यादा templates हैं जिन पर आप काम कर सकते हो और ब्रोशर के लिए नहीं है different domains में आप काम कर सकते हो वो domains मैं एक द resume और cover letters हैं यह हम लोग हमारा एक चोटी से assignment भी होगी कि आप अपना resume में submit कर वाओगे जब मैं यह पूरी तरह सिखा दूँगा educational letters flyers cards business का कोई letter है तो यह सब कुछ हम लोग produce कर सकते हैं by using Microsoft Word ठीक है नब तो अब तरह काम करके देखते हैं कि Microsoft Word actual में actual में हमारे पास कहां पर काम आते हैं ओके तो हमने अपने Microsoft Word को basically कहां यूज करना है हमने Microsoft Word को यूज करना है अपनी assignments बनाने के लिए future में जब आप लोग research paper लिखोगे या कोई assignment बनाओगे तो you need a paper and a pen अब याद रखो paper और pen का जमाना खतम होता जा रहा है लोग electronic typing को ज़्यादा प्रफर करते हैं क्यों क्यों क्योंकि एक तो आपकी ink और कागल बच्चते हैं दूसरी बात ये कि आपका बहुत ज़्यादा वक्त बच्चता है प्लस ये कि अगर आपने उस सीज की multiple copies generate करनी है तो आपको photocopier के पास जाना पड़ता है यहाँ पर क्यादा Microsoft Word में लिखा हुआ जो data है उसको आप तीन से चार clicks में चाहे वो 5000 words हो तीन से चार clicks में सारे के सारे copy हो सकते हैं ठीक है उसके लावा भी इसके कुछ wonders होते हैं जो हम explore करते हैं तो जब आपने new document बनाना है आपके सामने यहाँ पर आपने blank document पर क्लिक कर देना है ठीक है जब इस पर क्लिक करोगे तो सेव कर देंगे पर यह document उस नाम से सेव हो जाएगा यह भी कुछ buttons हैं जो आप वक्त के साथ सीखोगे यह buttons you know इनका क्या काम होता है यह मुझे बताने की ज़रूत नहीं है यह इस से आपके टैब चुप गए है यह दुबाओगे तो इस से वापस आ जाती है ठीक है यह को लिए rocket science नहीं है यह खुद से करके देखते तो भी आपको समझा जाती है उसके बाद आती है जी यहां पे इसको हम कहते है menu bar याद है करें मुली बात है एक एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस menu items from file to help यहां पे मुझूद होते हैं 10 menu items उसके बाद जो सबसे ज़ादा अच्छी चीज मुझे लगती है Microsoft के Microsoft 2016 से 2019 तक के versions में वो यह है इनकी search bar let's suppose मुझे कोई अब देखें यहां पे 10 मेरे पास मुझूद है menu items इन में से यह design में जाकर यह वाटर मार्क की एक option होती है अगर मुझे नहीं याद रहता के वाटर मार्क की option कहां पे है मैं भूल जाता हूँ बजाए इसके के मैं सारे जाके फोला पाली करूं और फिर उसको ढूंडू मैं simply यहां पे लिख देता हूँ वाटर मार्क और वो जो option है वो मेरे सामने appear हो जाती है तो यह बड़ी fantastic option है जो Microsoft Office के packages में मौझूद है मतलब excel आप use कर रहे हो या you are using excel और access या PowerPoint या Microsoft Word उन सब में यह search bar अब मौझूद होती है तो by default हम लोग इस home के tab में काम कर रहे होती है इस home के menu item में मौझूद होती है इस menu item के नीचे जाएंगे तो यह आपके सामने होता है ribbon यहाँ पर कितनी ही जाए ऐसी options है जो Microsoft PowerPoint में भी मौझूद थी ठीक है जैसे यह वाला section font का section मौझूद था वहाँ पे paragraph का मौझूद था यह styles का मौझूद नहीं था और यह editing का भी मौझूद नहीं था ठीक है तो चूंके यह software उससे अलग इस तरह है कि इसकी nature है basically document production की यहा document production की, document किस के तरह की हो सकते हैं देखो अब इस तरह नहीं होता कि अगर आपने application देनी है ना किसी top management को या higher authority को तो आपको ज़रूरत पड़ती है एक अच्छे interface की एक खूबसूरत application की ताकि जब वो शक्स application को grab करे अपने हाथ में पकड़े तो उसको बहतर feel हो ना कि उसको जो हमें in software की nature होती है, document production की, ठीक है ना application लिखनी है, किसी को letter लिखना है, कोई journal तयार करना है, कोई magazine का page तयार करना है, आपने college के notice board पर लगे हुए notices देखे होंगे, वो कहां से produce होते हैं, basically Microsoft Word से produce होते हैं, ठीक है ना, अब उसके नीशी चलते हैं तो आपके सामने एक white color क पैनल आता है, ठीक है, इस panel को basically हम कहते हैं document window, यह वो window है जहां पे आप लिखना start करते हो, इस document window में एक cursor blink कर रहा है, ओके, आप देख सकते हो, यहां पे एक scroll bar है, इस scroll bar से आप इस page को नीचे या उपर scroll कर सकते हो, ठीक है ना, उसके बाद आपके बाद यह जो पटी है, य बार, ठीक है, इसको आप कहते हो status bar, क्योंकि इस पे आपका, इस पूरे document का status आ रहा होता है, जोंकि अभी हमारे पास, पहले page के अलावा कोई दूसरा page नहीं है, तो यह bottom left पे नजर आ रहा है कि जनाब अभी आपके पास अभी पहले page पे आप काम कर रहे है, ठीक है, अभी उसने कहा कि तुमने अभी तक एक word लिखा, enter दबा के एक और लिखोंगा, तो उसने मुझे पता दिया कि तुमने अब दो words लिख रही है, ठीक है, किस language में आप by default काम करें, United States में, अगर आप किसी दूसरी language को prefer करना चाहते हो, तो उसमें भी करेंगे, ठीक है, इसे होगा ये, कि जब आप grammar और spelling की mistake करोगे, तो इस language के मताबिक आपकी spelling और grammatical mistakes को पकड़ा जाएगा, उसको identify किया जाएगा, और अगर आप अपनी उस language की mistakes को ठीक भी करते हो, तो इस language के rules के मताबिक होगा, ये English United States की open की विया है, हम लोगों को बच्पन में जो schools या colleges में पढ़ पढ़ाए जादी, ठीक है, US English हमें नहीं पढ़ाए जादी, तो आपकी मर्जी आप इसको change करना चाहते हो, आप US English को select कर लो, तो वो US English के मताबिक आपकी grammatical और spelling mistakes को catch करेगा, ठीक है न, इसके बाद आप यहाँ पे आओ, तो यहाँ पे एक कुछ वियू है, ये वियू हम जूम आउट की option मिलती है, ठीक है, कभी कबार ऐसा होता है, हम लोगों की विंडो बड़ी छोटी होती है, तो हम उसको अगर जूम इन करोगे, तो आपको विंडो जूम होई ही नदर आगी, जैसे मैंने जूम किया, तो आप देख रहे हो, मेरे पास एक horizontal scroll bar भी open होगी है, क यहां पर comfortable हो, वहां पर कहां करना शुरू कर सकते हो, ठीक है, अब ना, यहां पर कुछ लिखके देखते हैं, उसकी properties देखते हैं, कि हम लोग क्या करेंगे, अट दा मॉमेंट हमारा कोई, आज वल लेक्चर में में हमारा कोई specific project नहीं है, simple एक थोड़ा सा text लिखेंगे, उ और कुछ short keys हैं, जो मैं आपको send करूंगा, वो आपको याद करनी होंगी, प्लस उन्ही short keys में से test होगा, test का format भी मैं आपको पहली बता दूँगा, ताकि आप लोग अच्छे से prepare हो, ठीक है, और जो आपके questions आते हैं, Microsoft Word से, वो mostly इसी के बन के आते हैं, कि आपने short keys याद क आती हूं, ठीक है, जो इंतहाई मुश्किल वली short keys होती हैं, वो नहीं आती है, ठीक है, लेकिन कुछ बहुत जादा easy short keys होती हैं, वो भी नहीं आती है, जो moderate level की short keys होती है, वो आती है, लेकिन हमने, इंशाला सारी की सारी गवर करनी है, ठीक है, बहुत जादा नहीं होती है ओके यहां पर अपना मैंने कुछ टेक्स लिख है लेट सबोस हमना एक नोटिफिकेशन आज का हमारा जो छोटा सा प्रोजेक्ट है वो यह है कि हम लोग नोटिफिकेशन जारी करना चाह रहे हैं कोई एक अनाउंस्मेंट है वो एक अनाउंस्मेंट आप तक पहुचानी है या आपने किसी तक पहुचानी है आपको टास्क मिला है कि नोटिफिकेशन बनाओ और आपने नोटिफिकेशन बनाना है ठीक है तो हम देखते हैं आपने सबसे पहले साई सी बात है आपके नाम तो वो AMDC वाले जारी करें ठीक है आप पूरा नाम भी लिख सकते हैं आपकी मरजी है आप जैसे मरजी लिखें ठीक है अब आप देख रहे हैं यहां पर मेरे पास एक रेड गलर की लाइना आ गया है मैं इस फूंड का साइज इंक्रीज कर दूँ इस सारे को मैं सेलेक्ट करत है मेरे पास तो तीन आप्शन हैं यहां तो मैं यहां पर जाके फूंड का साइज इंक्रीज कर लूँगा ठीक है यहां तो मैं यहां पर जाके इसको इंक्रीज करूँगा ठीक अब यह वो चुक्छे एक ही वर्ड सेलेक्ट हुआ है तो एक ही का साइज बढ़ा हो रहा है आप इसको सारे को select करो और फिर फोन का size increase कर लो एक ये भी option होती है जो सबसे जाधा efficient और मुझे लगती है वो short की होती है control plus shift plus greater than ठीक है control a किया control shift greater than ये दवांगा तो ये बड़ा हो जागा ठीक है heading 1 जो मैंने इस पर apply की ना तो ये automatically एक well settled heading की तरह लग रहा है मुझे ओके जो कि पहले नहीं लग रहा था आपकी मरजी आप heading 2 भी रख सकते हो उसके लावा काफी जादा style होते हैं आप उसको भी open कर उसको भी apply करके देख सकते हो ठीक है लेकिन heading 1 क्यूं रखते हैं इस बात क की समझ आपको आगे जाके बेतर रहेगी अब मैं चाहता हूँ ये ना मिर्चुके heading है ये center में आ जाओ तो center के लिए आपके पास जूनो paragraph के section में ये center alignment की option होती है या इसकी short की आप देख रहे हो control plus e है मैंने वह दबाई ये बिल्कुल center में आ गई अगई अब मैं ये red line ख पारी है ठीक है या तो यहां से ठीक कर लो दूसरा तरीका होता है आप F7 की short की दबाएं याद रखने वली बात है F7 ठीक है मैंने F7 दबाई तो यहां पर मेरे पास ना spelling character open हो गए ओके यह मुझे बता रहे है जनाब तुमने ये तो नहीं लिखना था medical यहां ये medial तो नह और चेंज किया तो अब वहां पर medical हो गया ठीक है अब उसने मेरी grammar की भी एक mistake capture किया है या एंड का तुमने ए बड़ा लिख दिया ये एक helping verb है तो तुम यहां पर इसको capitalize नहीं करो grammar के rules कहते हैं कि इसको तुम चोटा करो तो मैं चाहूं तो मैं इसको and को बड़ा भी लिख सकता हूं capital भी तो यहां फिर आप इसको change भी कर सकते हैं मैं इसको फिलाल change करते हूं ठीक है अब उसने मुझे notification जारी किया कि जनाब अब तुम्हारा सारा काम खुबसूरत है अच्छा है आगे तुम चल सकते हो ठीक है अब notification बना है मैं यहां पर आगे enter दबाता हूं तो आ यहां पर आपकी तीन चार लाइन्स खतम हो रही हो उनको आप एक paragraph कहते हो पर याद रखने हो बात है कि Microsoft Word में paragraph का मतलब होता है जहां आपने enter दबा दिया वहां पे आपका एक paragraph खतम हो गया चाहे आपने एक word या एक letter लिक के भी आपने enter दबा दिया है तो वहां पे आपका एक paragraph खतम हो जाता है ठीक है यह Microsoft Word की terminology में हम लोग इसको कहते है paragraph ठीक है यहां पे अपने new paragraph start हो रहा है तो let's vote we are going to arrange मैंजरा phone size increase करतूँ we are going to arrange a badge party next week ठीक है you all are welcome to join us your presence will be appreciated and your presence will be appreciated ओके यह एक कुछ lines लिखके न अच्छी सी वो आप print करवाना चाहते हो notice board पे यहां पे मैंटर दबा देता हूं यहां पे हम इसका size थोड़ा सा मजीद increase कर लेते हैं ठीक है और इसको print करवाना है हमने लेकिन आप देखे हो यह बहुत जादा simple लग रहा है सारा कुछ बहुत जादा simple है आप क्या करो आप इसके गिर्दन बॉर्डर लगा सकते हो कैसे आप यहां पर आके आप इसको कर दें जी outside border ठीक है अब यह कुछ बेतर लग रहा है ठीक है और इसकी इसको justify कर सकते हो ताकि यह मजीद अच्छा लगे ओके इसके color बगारा भी change कर सकते हो वह अभी मैं वहां पर नहीं जा है को कि आज introductory lecture है and you know कि physical classes अभी नहीं हो रही है आप लोग ब बेतर सीखा सकूंँ आप उतना सीख लो ठीक है क्योंकि जब इंशाला माई physical classes start होगी फिर हम लोग जादा speed से पढ़ेंगा और जादा मेनत करेंगे इंशाला okay but I understand यह भी knowledge से कम classes नहीं है इन्हें भी full of knowledge content provide किया जा रहा है आपको यहां तक एक notice त्यार कर लिया आप और भी print करने से पहले याद रखें यह एक ethics होते हैं कि print करने से पहले हमेशा उसका print preview लेना चाहिए है okay वो कहां से आएगा देखो यहां मैं कहां पर गया हूं basically यह print होने के बाद कैसा लगेगा वो देखने के लिए हम print preview देखते हैं वो देखने के लिए आप जाते हो file में और print की option में जाते हो print पे जाते हो तो अब आपको गयादा है जनाब तुम्हारा document ऐसा लगना है इतना हिसा तुम्हारा खाली रहना है okay तो फिर आपने अगर कोई further changes करनी है तो कर सकते हो कितनी copies print करनी है वो आप यहां से print यहां पे उसको command देखे अगर तो आपने printer attach किया हुए इ printer से इसकी उतनी copies generate हो जाएंगी okay यहां तक अगर कोई बात समझ नहीं आई तो very bad क्योंकि सारी चैसे बहुत जादा आसान थी कोई बहुत जादा rocket science नहीं थी please यहां तक कोई बात अगर आपने पूछ नहीं तो पूछ लीजेगा परना एक खुद प्रैक्टिस कर लीजेगा at least इसको अपने laptop में install कर लीजिए okay थोड़ इसी थोड़ इसी तंग करो parents को please कि आपके पास अपना एक laptop होना चाहिए है अब आपको आके जरूरत पढ़ रही है इन चीज़ों की और यह आपके अपनी होनी चाहिए ठीक ना थोड़ा था खुद भी कमाओ किसे ना किसी तरीके से कहीं पर पढ़ा लो किसी को tuition पढ़ा दो पैसे जमा करके तो अपने लिए laptop खरीद दो okay ताके आप महरूम नहीं हो देखें कितने students ऐसे हैं जिनके अंदर बहुत जाधा potential था बाट अपने resources ना होने के बाद वजूद वह अच्छी presentations नहीं बना के बेज सके तो लो मैं समझता हूं आपका attitude अच्छा है तो you can make good presentation and you can excel in your career आप दूसरे subject में बहुत अच्छे होगे लेकिन देखो resources की वज़ unfortunate तरीके से अपने career को किसी वज़ा से पीछे होने देना ना misfortunate होने देना तो इन चीजों को अपने औजार पूरे करो मैं आपसे यह पहले भी discuss किया था class में के जनाब जो आपके exams है ना आपका educational career है वो आपके लिए एक जंग है और उस जंग में आपके हत्यार या आपके tools हैं आपके pen आपकी books आपके laptop ठीक है तो अपने इन हत्यारों को अच्छा रखो ताकि आप इस जंग को अच्छे से जीच सको okay ना के end पे आपका कच्रा निकला हो ना आपका और जो आप भार है और माले खनीमत किसी और को मिलता हो last में जो आपका laptop वगरा करीदा किसी और को मिल जाए one last thing जो हमने देखनी है वो यह है कि यह एक छोटा सा और project है वो आपने देखना है अभी थोड़ी देर पहले ना मेरे दोस्त ने मुझे कहा कि मुझे डिस्क्रिप्शन लिख दो description क्या होती है meta description यह ठीक है अब जो website जब आप यहां पर कुछ कोई चीज सर्च करत हो तो यह जो searchable word या phrase आपने लिखा ना इसको हम कहते है keyword ओके keywords की game यह होती है कि जो keyword आपने यहां पर लिखा है और जिस जिस website ने जैसे यह M.U.Creatives है यह ecodmc.com है और यह intrasics.com है MS.com इन सब websites ने अपनी description में यह words यूज किये होते हैं जो हमने यहां पर लिखा ठीक है तो यह strategy होती है Google पर number one आने के लिए यह number one यहां पर तो यह एक add आ रहा है ना इन लोगों ने Google को पैसे दिये है Google हमारा जब कोई यह search करे ना कोई भी शाक्स तो Google तूने सबसे पहले ह महा में दिखाने है ठीक है ना Google यहां पर इसे earn करता है दूसरी बात यह कि जब अगर किसी ने पैसे नहीं दिये हुए और organically उसकी website सबसे उपर आ रही है तो यह है क्यों कि इसने भी यह words marketing digital अपने यहां पर use किये हुए है अपनी description में यह description होनी चाहिए जी 160 characters की तो मुझ ठीक है और उसने मुझे का कि उसकी एक website है उसके लिए उसको मैं description लिख दूँ 160 characters की यह keywords कहीं ना कहीं पर adjust करने तो ठीक है मैं description लिखी और क्या वो description 160 characters की है यह नहीं है यह देखने के लिए मैं क्या करना मुझे क्या करना पड़ता था मैं इसको select किया इस text को ठीक है और य 23 words है characters total 138 है 138 बट यह जो spaces हैं इनको भी count किया हुआ है और 160 characters तक आपका यह चली गई है description ठीक है ना लाइंस कितरी बार नहीं है तीन बार नहीं है तो यह 160 characters तक नजर आती है Google के यहां पे search engine में इसलिए 160 characters limited होती है तो यह मैंने आपको एक चोटे सी application दिखाई है कि यह word count कहां कहां पे use हो सकता है यहां तक कोई सवाल होगा तो please आपने पूछ लेना है otherwise अगर कोई सवाल नहीं होगा तो test के लिए अपने आपको prepare कर लीजिए MC को जो short keys की list है वो मैं आपको send कर दूँगा वो आपने याद करनी है उसके MC को किस तरह बन के आ सकते हैं वो भी मैं आपको बता दूँगा ठीक है तो यहां तक कोई दुख गम परेशानी तुफान आ दी है तो बिल्दा पूछ सकते हैं अके अलाफिज